किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि धान की फसल में हमको आखिरी यूरिया कब डालना चाहिए और कितनी मात्रा में डालना चाहिए और आखिरी यूरिया के साथ में किसान भाइयों हमें किन किन पोषक तत्वों को डालना चाहिए जिससे हमारे धान की फसल में किसान भाइयों दाने का भराव अच्छे से हो, जो दाने आए वह वजनदार दाने आए, चमकदार दाने और क्वालिटी और स्वस्थ दाने का भराव हो। अगर आप भी किसान भाइयों जानना चाहते हैं कि धान की फसल में हमें आखिरी यूरिया कब डालनी चाहिए और उसके साथ में हमें कौन-कौन सी खादों को मिलाकर डालना चाहिए, तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। साथ ही किसान भाइयों, अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी के निशान को जरूर दबाएं ताकि आगे भी आपको धान की खेती संबंधित और भी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। किसान भाइयों, हम सब जानते हैं कि धान की फसल में पहली व आखिरी यूरिया का जो रोल होता है वो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। अगर इसी समय किसान भाइयों हम अपनी धान की फसल में सही पोषक तत्व नहीं डाल पाए तो फायदे के बजाय किसान भाइयों हमको नुकसान हो सकता है। तो यदि हम इसी समय किसान भाइयों सही पोषक तत्व यूरिया में मिलाकर डाल देंगे तो हमारी जो धान की पैदावार है वह काफी ज्यादा अच्छी हमको मिलने वाली है। तो सबसे पहले बात करते हैं किसान भाइयों कि धान की फसल में हमें आखिरी यूरिया कब डालनी चाहिए। किसान भाइयों, अगर आपने धान की कम समय में पकने वाली वैरायटी लगाई है तो आपको अपने धान की फसल में 40 से लेकर 50 दिन के अंदर ही किसान भाइयों आखिरी यूरिया डाल देनी चाहिए। यदि किसान भाइयों आपने लॉन्ग ड्यूरेशन में पकने वाली धान की वैरायटी को लगाया है तब आपको 50 से लेकर 60 दिन के अंदर आखिरी यूरिया की डोज डाल देनी चाहिए। अगर हम आखिरी यूरिया की मात्रा की बात करें किसान भाइयों तो लगभग आपको 30 से लेकर 35 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया डालना चाहिए। बहुत सारे किसान भाइयों के मन में यह सवाल रहता है कि इसी समय हम अपने धान की फसल में कीटनाशक डाल दें, फंगिसाइड मिलाकर डाल दें, लेकिन किसान भाइयों इन जहर को इस समय आपको अपने धान फसल में नहीं डालना। इसको किसान भाइयों डालने के बाद हमारी मिट्टी की उर्वरक क्षमता काफी ज्यादा प्रभावित हो जाएगी और फायदे के बजाय हमको नुकसान होने वाला है। इस समय आपको अपने धान की फसल में किसान भाइयों किसी भी प्रकार के जहर को यूरिया के साथ मिलाकर नहीं डालना है। अब डालना क्या है, आइए उसके बारे में जानते हैं। किसान भाइयों, अगर अभी तक आपने अपने धान की फसल में पोटास का उपयोग नहीं किया है तो यह सबसे सही समय है किसान भाइयों पोटास डालने का। यदि इस समय किसान भाइयों पोटास आप अपने धान की फसल में डाल देंगे तो सबसे महत्वपूर्ण रोल किसान भाइयों निभाएगा पोटास। आगे किसान भाइयों जब धान की फसल में बालियों में दाने का भराव होगा तो दाने जो आएंगे किसान भाइयों वह स्वस्थ दाने आएंगे, मोटे और वजनदार दाने का भराव होगा। जो दाने की क्वालिटी होगी किसान भाइयों वह भी काफी ज्यादा शानदार होगी, दानों का आकार काफी ज्यादा बढ़िया होगा। के साथ ही किसान भाइयों कुछ किसान भाइयों के धान के जो दाने होते हैं वह सिकुड़े आते हैं, छोटे व पतले दाने आते हैं। इसका सीधा कारण है किसान भाइयों कि उनकी भूमि में पोटास की कमी है। इसके अतिरिक्त किसान भाइयों अगर पोटास इस समय हम डालते हैं तो हमारी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है धान की, उसको भी पोटास बढ़ा देता है। अनावश्यक किसान भाइयों जो छोटे मोटे रोग हमारे धान की फसल में लगते हैं उसे लड़ने की किसान भाइयों शक्ति प्रदान करता है हमारे धान के पौधे को, और छोटे मोटे रोग भी किसान भाइयों हमारे धान की फसल में नहीं लगते। अब जानते हैं किसान भाइयों की कितनी मात्रा में आपको पोटाश डालना चाहिए। किसान भाइयों यूरिया के साथ मिलाकर यदि आप दानेदार पोटाश का इस्तेमाल करने जा रहे हैं तो इसकी मात्रा आपको लगभग 20 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से रखनी है। यदि किसान भाइयों आप दानेदार पोटाश नहीं डालना चाहते, आप किसान भाइयों स्प्रे करना चाहते हैं तो जीरो जीरो पचास का स्प्रे भी किसान भाइयों इस समय आपको करना है। इसकी मात्रा आपको किसान भाइयों एक लीटर लेना है, सौ लीटर पानी में घोल बनाकर प्रति एकड़ के हिसाब से आपको स्प्रे कर देना है। पोटाश को किसान भाइयों आखिरी यूरिया के साथ मिलाकर आप अपनी धान की फसल में डालेंगे तो इस वर्ष निश्चित ही आपको धान की फसल से काफी बढ़िया और काफी शानदार पैदावार मिलने वाली है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।